नमस्काल दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेनों गुरुज योटुप चन्नम तोस आज की इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे 160 सब्द प्रत्मिनट की इस वीडियो में हम पूरे 10 विनट का मैटर रहेगा परल्लेमेंट रिपोर्टर के लिए जो तरह लोग तयारी किठे उनके लिए ब्याद लाबकारी होगा जोस्तों जो हमारी मंетली पत्रिका है उसका तीसरा अंग प्रकासित कर दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिशन में लिंक दिया गया वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस ट्रिक्टेशन का पीडियाप दोस्तों आपको हमारे टेलिग्राम पर मिल लियागा टेलिग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिशन में दिया गया है तो हम पेड़ गुरूप भी चला रहे हैं अगर आपको उसमें सामिल लोना है या उस गुरूप का मिंबर बनना है तो आप हमारे mail id studyforisthenographer at gmail.com पर भी अधिक जानकारी ले सकते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देने चाहिए पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लें साथ में नोटिफेशन बेलान रखना जिस इंपोर्टन वीडियो आप से मिशना हो चलिए शुरू करते हैं रेडी श्टार्ट अध्धक्ष महोदय जिस भावना से मैंने यहाँ बिलपेश किया है उसको विरोधी पक्ष के लगभग सभी सदस्यों ने एक मत्से महसूस किया है कि देश में बेकारी की जो समस्या है वह एक भयंकर समस्या है और उसके कारण हमारे देश का विकास चाहे वह सामाजी को आर परसों से देख रहे हैं मंत्री महोदय ने यहाँ पर अभी कहा कि राश्टपत इस काम को नहीं कर सकते हैं क्योंकि वह उनके अधिकार के बाहर है आप राज्यों में राज्य पाल सासन अस्थापित करते हैं जब यहाँ देखते हैं कि किसी राज्य में वहां की विवस्था वहां का विकास ठीक से नहीं हो रहा है जब किसी राज्य में गलवडी फैल रही हो विकास का काम शमावत हो गया हो और जिम्मेदारी से लोग काम ना करते हो तो वहां पर राज्य पालसासन अस्थापित किया जाता है ऐसे बहुत से उदाहरण हमारे देश में मौझूद हैं उसी प्रकार से हमारे राष्टपति हैं और अगर देश में इस तरह की इस्थित वर्षों तक चले तो कोई कारण नहीं है आपात के रूप में राष्टपति इस देश की सुरक्षा के लिए इस देश की उन्नत के जिम्मेदारी अपने हाथ में ना ले सकें। हमारे भाईयों ने बहुत से उदारण दिये हैं कि राज्यों में संयुक्त सरकारे नहीं चलीं। लेकिन उसके पीछे राजनीतिक हद कंडे थे। अगर कोई राजनीतिक पार्टी जिम्मेदारी से काम करती हैं तो विधान सभा म में यह असपष्ट है कि अश्ट पति सासन अपने हाथ में ले लें। मैं एक उदारण देता हूं कि संभिधान में आदिवासी हरजनों के उत्थान के लिए प्रण किया गया था कि दसवर्ष में उनकी सामाजिक तथा आर्थिक इस्थित को सुधार देंगी। लेकिन यह स आर्थिक और शामाजिक उन्नत आप नहीं कर पाई हैं। इस काम में सरकार बिलकुल असफल हुई है। पिछली बार सरकार पर अविश्वास का प्रस्ताव भी आया था और वह पास होने वाला था। इसलिए मेरा कहना है कि हमारे देश में यह जो बेकारी की समस्या है वह ए इक बहुत ही भयंकर समस्या है। महोदे यहाव विचार किया गया है कि जो ब्यक्ती समाज में काम करता है चाहे आविसकार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उसकाम में तब-tक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक कि समाज का सायो या समाज समाज ने जो परिशरम किया है या कुछ आविसकार किया है उसका उपयोग उसको प्राप्त ना हो उसका उपयोग वा ना कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्त किसी वस्तु का आविसकार करता है तो आविसकार करने में ना किवाल उसका अपना परिशरम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के छेतर में हो या प्रद्योगी के छेतर में या किसी अन्य छेतर में उस सबसे भीवा लाभानवित होता है इसलिए जब हम किसी आविसकार के अधिकार की रक्षा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी विचार हमें अमारे दिमाग में आता है कि जिस व्यक्ति ने समाज की सहायता से आविश्कार किया है। उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए। मानिनियम मंत्री जी ने भी कहा है कि पेटेंट ला इस सिध्धान्द पर आधारित होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पेटेंट ला के पीछे दो सिध्धान्द निश्चित हैं। पहला सिध्धान्द तो यहा है कि जो ब्यक्ति परिश्रम करके धन लगा कर अपना दिमाग लगा करके किसी वस्तु का आविश्कार करता है। उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिक हैं चाहे विज्ञान के छेतर में या प्रद्योगी के छेतर में या किसी अन्य छेतर में और जिनके आधार पर वह कोई आविश्कार करता है। उसको उसका प्रतिफल तो मिले लेकिन जो परिडाम हो उसका प्रतिफल समाज को भी मिलना चाहिए। मंतरी महोदय ने कहा है कि जो यह सिद्धान्त है वह इस विधेयक के पीछे अस्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्त के आविशकार के जो अधिकार हैं चाहे धन के उपारजन का अधिकार हो या प्रतिष्ठा प्राप्त करने का अधिकार हो उसे प्रतिष् करने का देश में शम्रिद दिलाने का जो वज्ञानिकया प्रद्रोग की आविस्कार हो रहा है उसमें भी उसका पूरा-पूरा उप्योग हो यदि ऐसा हो तभी मैं समझता हूं कि हमारी पेटेंट प्रलाली सफल सिद्ध हो सकती है यहां प्रशन उठ सकता है कि किस सीमा तक अधिकार की रक्षा की जाए और किस सीमा तक उसके अधिकार का हनन किया जाए ताकि समाज का अधिक से अधिक लाव हो समाज उसका अधिक से अधिक उपयोग कर सके एक द्रिष्टी कौन जो इसके पीछे है हमें इस बात का अभिमान है कि हम 101 करोण हैं हमारी कई जातियां कई धर्म कई भासाएं और कई प्रकार के रीतिरिवाज हैं इस विविदता से हमें लाव उठाना चाहिए किन्तु आज भेदभाव का भूत हमारे सिर पर चड़ रहा है भारत को सतंदता मिली है इसका अर्थिया होना चाहिए कि गरीबों की सेवा के लिए आज तक हमें जो से वि राज्य गरीब जंता का है और उसके नाम पर उसके सरचक बन कर हमें उसको चलाना है अब गरीब को ऐसा अन्भाव होना चाहिए कि हर एक उसकी सेवा में लग रहा है सूरे के उद्य होने पर धनी गरीब सब के घरों में प्रकास पहुँचता है ठीक उसी प्रकार स्वराज सबची का लब सबको एक समान मिलना चाहिए इसका सुखधनी निर्दन सबको बराबर मिलना चाहिए जंता को हमने वचन दिया था कि सुधी मिलने पर हम आपके दुख दूर करेंगे अब वह समय आ गया है जबकि हमें अपने उस दिये हुए वचन को सार्थक करना है इतने बड़े देश में विचार भेद होना शाभाविक है देखना यह है कि हम लोगों के विचारों में कुछ समान अंस भी है या नहीं यदि है तो समान कारे करम बनाईए इस प्रकार कारे करने से हमारे भेद भाव कम होते होते एक दिन मिट जाएंगे और अ पर जाएंगे और स्वराज प्राप्त होने का आनंद हम लोगों को नहीं मिल सकेगा अध्यक्ष जी किसी भी देश की विदेश नीती अपने में कोई स्वतंत्र नीती नहीं होती है वरन वह किसी देश की आंतरिक नीती को असपश्ट करती है उदारण के लिए हम अमरीका को ले सकते हैं उसने अपने यहां अधिक अन्न पैदा किया और जब उसके पास अनाच फालतू बच गया तब वह अपने बकाया अनाच की विक्री के लिए ऐसे देशों की तलास करने लगा जो उधार पर माल ले सकते हों किन्तों हमारी आंतरिक नीती ने यह तै किया कि बात की आवेश्यक्ता को नहीं समझा कि उस पैसे का कहीं अन्यत्र उप्योग कर सकें। पर यू यन ओ का चुनाओ होकर एक संसद बनाई जाए और क्या आप में यह देखने की हिम्मत है कि फौज के हिसाब से कर लगा कर एक विकास का खाता खोल दिया जाए जो देश बिक्सित है उनके मजदूरों का एक घंटा हमारे देश के मजदूरों के सो घंटों के बराब पर माना जाता है क्योंकि उनके पास सादन है इसी लिए यह अंतर और भी बढ़ता चला जा रहा है किसी देश के अंदर आंतरिक नीत में अमेरी और गरीबी का अंतर बढ़ता चला जा रहा है और वह दुनिया के देशों में बिद्यमान अमेरी और गरीबी के इस को समाप्त करेगा यहां समझ में आने वाली बात नहीं है अब मैं आपका ध्यान एक और बात की ओर दिलाना चाहती हूं पूर्वी जर्मनी को माननता देते समय हमें परिसानी होती है इसलिए कि साहत पस्चमी जर्मनी को बुरा लगे लेकिन पस्चमी जर्मनी ने तो अपनी दक्षा का भार दूसरों पर छोड़ दिया है उसने अपनी पूरी सक्ति इस बात पर लगा दी है कि अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए आपने जो समय दिया उसके लिए मैं आभार प्रदर्शन करता हूं और आपका धन्यवाद करता हूं उपाद धक्ष महुदे मैं समझता हूं कि अब तक इस वैदेज सिकनीती पर ना केवल इस ओर के सदस्यों ने ही बलकि दूसरी ओर के सदस्यों ने भी प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद दिया है इसलिए मैं अपनी तरफ से धन्यवाद दे कर उनका बोज बढ़ाना नहीं चाहता इस्टाब ओके दोस्तों आप लोग इसको प्रैक्टिस करेगा 160 सब्सक्राइब की स्वीड से था बीच में एक जोगा तुरूटी होई गया तो इसके लिए मैं चामा चाहूंगा आपके प्रैक्टिस के लिए है और पीडियो फिसका आपको हमारे टेलीग्राम पर म झाल झाल